हेलो दोस्तों, Open4Learn चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, एलएसी पर भयंकर आमने सामने भारत और चीन। भारत से भिड़ने के लिए चीन सैंतीस हवाई अड्डों को कर रहा है तैयार। इधर चीन को उसी की भाषा में जवाब दे रहा है भारत। भारत भी बना रहा है नए रनवे, नए हथियार भी हो रहे हैं डिप्लॉयड। Rafale, MiG-29, Sukhoi 30 और Apache हैं पूरी तरह से तैयार। दोस्तों, भारत और चीन के बीच एलएसी और हिंद महासागर में जबरदस्त तनातनी चल रही है। भारत और चीन एक दूसरे से भिड़ने की पूरी तैयारी कर रहे हैं। हाल ही में पिछले वीडियोस में हमने आपको बताया था कि समुद्र में चीन लगातार अपने जासूसी पोत भेजकर भारत की जासूसी करने की कोशिशों में लगा हुआ है। चीन के Yuan Wang 4 और Yuan Wang 5 जैसे उन्नत जासूसी पोत भेजकर भारत के जो रक्षा प्रतिष्ठान है या फिर भारत की जो भी मिसाइलों की लॉन्चिंग करता है, चीन इन जासूसी पोतों के जरिए जासूसी करने की कोशिश करता रहता है। हालांकि यह बात अलग है कि वह सफल नहीं हो पाता है, लेकिन भारत को चीन से लगातार खतरा बना रहता है। यही कारण है कि भारत समुद्र की गहराइयों में यानी अंडरग्राउंड नेवल बेस स्थापित कर रहा है। उधर भारत और चीन के बीच एलएसी पर भी कमोबेश यही हालात हैं। गलवान घटना के बाद चीन ने भारत के साथ संभावित युद्ध की तैयारी शुरू कर दी थी। इसका उदाहरण आपको बताएं तो चीन ने भारत से भिड़ने के लिए दो चार नहीं बल्कि पूरे सैंतीस हवाई रनवे तैयार कर डाले हैं, जिनका इस्तेमाल वो भारत के खिलाफ किसी भी तरह के संघर्ष या फिर युद्ध में करने वाला है। यानी चीन भारत के साथ युद्ध की तैयारी में लगा हुआ है। इस साल अप्रैल में चीन के होटन एयरबेस की सैटेलाइट तस्वीरें जारी हुई थी। इन तस्वीरों में साफ साफ नजर आया था कि चीन बड़े स्तर पर सामरिक तैयारियां कर रहा है। होटन एयरबेस में चीन ने एक रनवे चालू होने के बावजूद दूसरा रनवे बनाया था ताकि जंग के हालात में बड़े ट्रांसपोर्ट जहाजों और फाइटर जेट्स को वहां तैनात किया जा सके। भारत चीन के बीच चल रहे तनाव को देखते हुए होटन एयरबेस बहुत ही महत्वपूर्ण हवाई क्षेत्र है और पूर्वी लद्दाख के सामने का क्षेत्र होटन के तहत आता है। दोस्तों, चीन की इन तैयारियों को देखते हुए भारत ने भी एलएसी पर चीन को उसी की भाषा में जवाब देने का फैसला किया है और लेह लद्दाख जैसे ऊंचाई वाले क्षेत्रों में अत्याधुनिक रनवे तैयार कर रहा है। कुछ का हो चुका है और कुछ का होने वाला है, तो कुछ को भारत अपग्रेड कर रहा है, जहां पर Rafale, MiG-29, Sukhoi 30 fighter jet जैसे योद्धा दुश्मन को तबाह करने के लिए तैयार हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि चीन के खिलाफ भारत एलएसी पर ऐसी कौन सी तैयारी कर चुका है जिसने चीन को टेंशन में ला दिया है। पूरी खबर जानने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यह आपके लिए एक सेकंड का काम है, पर इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। दरअसल चीन भारत से भिड़ने के लिए सैंतीस हवाई अड्डे तैयार कर रहा है, तो इधर भारत भी जवाब देने के लिए कर रहा है कुछ ऐसी ही तैयारी। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको अभी बताया कि हाल ही में खुलासा हुआ था कि चीन के होटन एयरबेस की सैटेलाइट तस्वीरें जारी हुई थी, जिसमें खुलासा हुआ था कि चीन भारत से युद्ध की तैयारियों में लगा हुआ है।
होटन एयरबेस में चीन का एक रनवे चालू हालत में था और चीन ने इसके बावजूद एक और रनवे तैयार कर लिया और यह दूसरा रनवे भारत के खिलाफ तैयारियों का हिस्सा बताया जा रहा है। इस रनवे को तैयार करने का एक ही मतलब है कि जंग के हालात में चीन भारत के खिलाफ हथियारों को चीनी सेना तक पहुंचा सके, साथ ही बड़े बड़े ट्रांसपोर्ट जहाजों और फाइटर जेट्स को वहां तैनात किया जा सके। दोस्तों, भारत ने चीन की इस हरकत को काफी सीरियसली लिया है और चीन को उसी की भाषा में जवाब देने का फैसला किया है। भारत ने लद्दाख के लेह एयरबेस पर भी एक नया रनवे बनाने का फैसला किया है, यानी लेह पर भारत का एक और रनवे तैयार हो रहा है। यह दस हजार फीट की ऊंचाई पर बन रहा है। यह रनवे 2000 मीटर लंबा होने वाला है। पहले वाला रनवे लगभग दो हज़ार सात सौ बावन मीटर लंबा है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि रनवे के अलावा जहाजों के लिए नए शेल्टर्स और नई बिल्डिंग बनाई जा रही है। यह रनवे भारत के लिए सामरिक दृष्टि से भी बहुत अहम है। सर्दियों में जब सड़क मार्ग बर्फबारी से बंद हो जाता है तो इसी एयरबेस से जरूरी सामान की सप्लाई होती है। दोस्तों, आपको बता दें कि लेह एयरबेस भारत और चीन के बॉर्डर यानी एलएसी के बिल्कुल नजदीक स्थित है। इसी वजह से यह चीन के साथ संभावित युद्ध की दृष्टि में बेहद अहम साबित होता है। इतना ही नहीं बल्कि यहीं से सियाचिन के लिए रसद और सैन्य साजो सामान की भी सप्लाई होती है। साथ ही इस एयरबेस से रात में भी उड़ान भरने के लिए उपयुक्त है। भारत ने इसी एयरबेस पर Rafale, MiG-29, Sukhoi 30 fighter jet और Apache हेलीकॉप्टर्स तैनात कर रखे हैं। यानी चीन अगर मौजूदा हालात में भी भारत पर किसी तरह की साजिश करता है तो भारत उसका जवाब देने के लिए Rafale जैसा लड़ाका तैनात कर रखा है, जिसमें ब्रह्मोस जैसी मिसाइल असेंबल की हुई है। आपको बता दें कि यह एयरबेस चीन के खिलाफ एक तरह से भारत का मजबूत हथियार है। 15 व 16 जून 2020 में जब गलवान में हिंसक झड़प हुई थी, तब इसी एयरबेस से अड़सठ हजार भारतीय सैनिकों और टैंकों को हवाई जहाजों से एलएसी तक पहुंचाया गया था। चीन के खिलाफ फुली एक्टिव हैं तीन और एयरबेस। चीन पाकिस्तान दोनों को ठोकने चार स्ट्राइक कोर तैयार। दोस्तों, लेह एयरबेस के अलावा तीन और एयरबेस हैं जो ऑपरेशन के लिए फुल्ली रेडी हैं। चीन से पैदा हो रहे खतरे को देखते हुए एलएसी के नजदीक और पूर्वी कमान के तहत आने वाले असम के डिब्रूगढ़ में स्थित छबुआ एयरबेस को भी भारत ने अपग्रेड किया है। इसे लगातार अपग्रेड किया जा रहा है। जैसे यहाँ पर नए रडार स्थापित किए गए हैं ताकि अगर चीन आसमान से कोई गतिविधि को अंजाम दे तो यह रडार तुरंत ही भारतीय सेना को स्थिति से अवगत करवा दे और भारतीय सेना उसे आसानी से ट्रैक कर सके। इसके अलावा यहाँ पर टैक्सीवे हमलावर हेलीकॉप्टर्स और लड़ाकू विमानों के लिए शेल्टर्स और भूमिगत हथियारों के भंडार बनाने का काम भी किया जा रहा है।
इसके अलावा ड्रोन के इस्तेमाल के लिए टैक्सीवे बनाया गया है। छबुआ एयरबेस के अलावा पूर्वी लद्दाख में ही स्थित न्योमा एयरबेस को अपग्रेड किया जा रहा है। चीन की सीमा से सिर्फ 23 किलोमीटर की दूरी पर न्योमा एयरबेस में नया रनवे भी बन रहा है, जो 2.7 किलोमीटर लंबा होगा और यह अक्टूबर 2024 में पूरा हो जाएगा। इस एयरबेस पर बुनियादी ढांचा, एयर हैंगर, एयर ट्रैफिक कंट्रोल भवन और हार्ड लैंडिंग जैसी सुविधाएं होंगी जो 2025 के अंत तक पूरी हो जाएंगी। न्योमा लेह के मुकाबले बेहतर और समतल घाटी में है और एलएसी के नज़दीक है। न्योमा 13,700 फीट लंबा रनवे भारतीय वायुसेना के लिए लड़ाकू और परिवहन संचालन दोनों के लिए एक महत्वपूर्ण साबित होगा। न्योमा हवाई पट्टी को उन्नीस सौ बासठ चीन युद्ध के बाद इस्तेमाल करना बंद कर दिया गया था। 2009 में एक ए एन बत्तीस विमान के यहाँ उतरने के बाद इसे फिर से चालू कर दिया गया। उसके बाद से C one thirty J super Hercules विमान इस एयरबेस से उड़ान भरते रहते हैं। उसके बाद 2020 में गलवान हिंसा के बाद वायुसेना ने एम आई सेवेंटीन चिनुक और Apache हेलीकॉप्टर्स को न्योमा भेजा था। दोस्तों, इसके अलावा एलएसी के नज़दीक पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में स्थित बागडोगरा एयरबेस को भी अपग्रेड करने का काम जोर शोर पर है। यह एयरबेस सिलीगुड़ी कॉरिडोर के पास है, जिसे चिकन नेक भी कहा जाता है। 2017 के बाद से ही बागडोगरा एयरबेस की कैपेसिटी और कैपेबिलिटी में बुलेट की रफ्तार के साथ सुधार किया जा रहा है। यहाँ पर रनवे को भी लंबा किया जा रहा है, जिससे यहाँ पर भारी विमान भी उड़ान भर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर जहाजों के लिए नए मजबूत एयरक्राफ्ट शेल्टर्स बनाए जा रहे हैं। हालांकि चीन के खिलाफ इन तैयारियों को देखकर आपको क्या लगता है? क्या भारत चीन को जवाब देने के लिए सही काम कर रहा है और क्या पहले से भारतीय सेना चीन के मुकाबले यहाँ मजबूत हुई है? जो भी आपकी राय हो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। दोस्तों, वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो में एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। इसी तरह और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें। धन्यवाद। जय हिंद।